Hi guys, this is YouTube channel market mover और यहाँ पे मिलते हैं आपको क्वालिटी वाले स्टॉक्स की डिटेल। और आज इस वीडियो पे मैं आपके साथ एक ऐसे स्टॉक के बारे में चर्चा करूँगा। इस स्टॉक के बारे में शायद आप जानते होंगे और इसके काम को तो बिल्कुल भी नहीं जानते होंगे, लेकिन ये गारंटी है कि आज के बाद इस स्टॉक को आप भूल भी नहीं पाएंगे। ये स्टॉक इतना बेहतरीन परफॉर्मेंस कर रही है कि जिसका चार्ट पैटर्न आप यहाँ पे देख सकते हैं, ये इनका लाइफ टाइम चार्ट पैटर्न है अभी तक का, और ये है एक साल का चार्ट पैटर्न जो कि आप यहाँ पे देख पा रहे हैं। आप देख रहे हैं कि इस गिरावट पे तो सभी स्टॉक्स गिरे हैं, बट रिकवरीज जिस स्टॉक में हुई है उसमें है एक्चुअल में दम। और आप देख पा रहे होंगे कि स्क्रीन पे दोनों चार्ट पैटर्न लगा हुआ, जीरो से हीरो वाला स्टॉक है ये, जीरो से हीरो वाला स्टॉक है। सात आठ रुपये पे ट्रेड करने वाला स्टॉक अगर आठ सौ, सॉरी छः सौ के ऊपर चला जाता है तो क्या कहेंगे इसे। देखिए इस स्टॉक की खासियत है, ये दिग्गज है अपने सेक्टर की, जिस सेक्टर पे है केमिकल सेक्टर पे ही है, और केमिकल सेक्टर से जुड़ी बहुत सारे स्टॉक्स की मैंने डिटेल्स प्रोवाइड करवाई है। बट इस वीडियो पे जिस स्टॉक के बारे में मैं चर्चा कर रहा हूँ वो एक बहुत बड़ा प्लेयर है, बहुत बड़ा प्लेयर है। और आप देखेंगे एंड ऑफ द वीडियो आपको भी ये पर्टिकुलर वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग लगेगा। मैंने ये एक एक्चुअली मैं स्टार्ट किया कि कंपनीज़ का डिटेल्स आपको प्रोवाइड करवाऊँ। आपसे जो मैं 10 मिनट लेता हूँ उस वीडियो पे 10 मिनट से 12 मिनट टाइम लगता है, वो टाइम आपका वेस्ट ना हो, आप कुछ जानकारी लेके जाएं, ठीक है। और ये देखिएगा एक रेवोल्यूशन आएगा पूरे यूट्यूब में कि इस ट्रेंड को फॉलो किया जाएगा। इस जैसे मैं कंटेंट आपको प्रोवाइड करवाता हूँ ऐसे बहुत सारे चैनल आपको कॉपी करते दिखेंगे। तो मैं इसके लिए नहीं कह रहा हूँ कि वो कॉपी करेंगे तो बुरा, अच्छी है कि चलिए सबों सबों के तरफ से जो भी अपडेट आएंगे वो जितने भी व्यूअर्स हैं चैनल पे हैं, चाहे यूट्यूब को सर्च करते हैं तो आपको एक जेन्युइन इन्फॉर्मेशन मिल पाए। क्योंकि जब कंपनी का पूरा बायोडाटा खुलेगा ना तब आपको खुद ही समझ में आ जाएगा कि स्टॉक अच्छा है या बुरा है। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं इस स्टॉक का नाम। तो स्टॉक का नाम है दीपक नाइट्रेट लिमिटेड। देखिए सिर्फ थोड़ी सी डिटेल्स लेके नहीं जाइएगा, ये केमिकल सेक्टर पे है, स्पेशलिटी केमिकल्स है, परफॉर्मेंस प्रोडक्ट्स है। तो इसके बारे में आप ज़्यादा डिटेल्स लीजिए, मैं आपको दिखाता हूँ एक एक करके सारी चीज़ें, वीडियो पे बने रहें। देखिए यहाँ से शुरू होती है दीपक नाइट्रेट की डिटेल्स, ठीक है। Deepak Nitrite Limited at glance, we are elevating our to the higher position of strength, ठीक है। ये देखिए प्लांट का बहुत सारी चीज़ें मैं दिखाऊंगा, वीडियो पे बने रहने की कोशिश कीजिएगा।
देखिए, to become the fastest growing chemicals company with a diversified portfolio of intermediates. इनके पास बहुत बड़ा डाइवर्सिफिकेशन है इसके पोर्टफोलियो में। पोर्टफोलियो का मतलब इनके पास जो प्रोडक्ट्स की वैरायटी है वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग है। देखिएगा, अभी आपको सारी चीज़ें मैं दिखाऊंगा। Preferred suppliers to some of the biggest leading chemical companies globally. इनके जो कस्टमर्स आप देखिएगा, अभी नीचे मैं आपको दिखाऊंगा, काफ़ी हैरान करने वाले। The leading manufacturing of organic and inorganic chemicals, fine and speciality chemicals, one of the fastest growing company in India the that adheres to the responsible cares. और ये the market leader in nitrates, ठीक है, ये तीन चार यहाँ पे केमिकल्स दिए गए हैं और एजेंट्स हैं बहुत सारे जो रिएक्शन करवाए जाते हैं वहाँ पे ऐड किया जाता है इन्हें, जिससे और ज़्यादा अच्छा रिजल्ट मिले। एंड फेनॉल एसीटोन, आप समझ रहे हैं। तो ये है इनके पास का सबसे बड़ा, इस पूरे पेज में आपको दीपक नाइट्रेट क्लियर कर दूंगा। Some of the industries we care, देखिए डाइज पिगमेंट्स, डाइज जो हम लोग बालों पे यूज करते कलर करने के लिए, एग्री केमिकल्स, ठीक है, एग्रो केमिकल्स, फार्मास्यूटिकल्स, इसके बाद है क्लर्ट क्लर्टेंट्स, उसके बाद है फ्यूल एडिसिव, और उसके बाद है detergents, textiles, papers, laminates, automobiles, paints और एडिसिव। तो इतना बड़ा अगर किसी के पास पोर्टफोलियो होगा कि इतने सेक्टर्स को आप प्रोवाइड करवा सकते हैं अपने कंपनी के प्रोडक्ट, तो क्यों ना चले कंपनी और क्यों ना भागे और क्यों ना दौड़े। Six manufacturing facilities, thirty countries to the six continents over world wide presence. आप देख रहे हैं तीस से भी ज़्यादा देशों में यहाँ पे इतना सारा यहाँ पे रेवेन्यू आता है इनका और बहुत सारी चीज़ें। यहाँ पे देखिए, और our responsible and sustainable growth engine, a diversified portfolio, value added intermediates, reduce dependency on a single product, ठीक है, जो आप एक प्रोडक्ट को बना के मार्केट पे ज़िंदा नहीं रह सकते, ठीक है, प्रॉब्लम आएगी। Driven by the product and applications diversity and strengthened by the strategical located manufacturing facilities, exports to over 30 countries across six continents, new products phenol and acetone, ये दो नए प्रोडक्ट्स हैं इनका। और यहाँ पे create almost 20 end users, ठीक है। अभी देखिए आप इनके क्लाइंट्स, कुछ क्लाइंट्स यहाँ पे नज़र आएंगे, कुछ मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे सिर्फ एक रिलायंस इंडस्ट्री आपको नज़र आ रहा। यहाँ पे हिंदुस्तान यूनिलीवर एफएमसीजी का इंडिया का सबसे बड़ा कंपनी हिंदुस्तान यूनिलीवर, इनके पास से केमिकल्स लेते हैं। देखिए हम लोग सिर से लेके पैर तक केमिकल्स से घिरे हुए हैं। केमिकल्स के बिना कोई भी ऐसा चीज़ नहीं बन सकता, कोई भी ऐसा इंडस्ट्री नहीं है जहाँ पे बिना केमिकल्स के कुछ हो सकता है। इसीलिए केमिकल सेक्टर काफ़ी ज़्यादा ग्रोइंग करती है। तो मैं ये नहीं कहता हूँ कि सारा पैसा आप केमिकल सेक्टर पे ही लगा दें, बट दिग्गज स्टॉक्स है जिसके जानकारी आपको रखनी चाहिए, ठीक है। आपको पता है कि डाइस जो हम लोग यूज़ करते हैं वो केमिकल्स से बना है। आपको पता है कि हम लोग जो शूज़ यूज़ करते हैं उसकी रिफाइनिंग, उसकी मैन्युफैक्चरिंग में केमिकल्स का यूज होता है। तो यहाँ पे इंडियन ऑयल कॉरपोरेशन, उसके बाद और भी पेंट सेक्टर की दिग्गज कंपनियाँ इनके कस्टमर्स हैं। Our sustainable value positions यहाँ पे देख पा रहे होंगे। Journey of business transformation and resting on our sound financial strength and anchors healthy growth. और आप प्लांट्स देखिएगा, प्लांट्स में बहुत सारी चीज़ मिलेंगे, मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे देखिए छः स्टेट में यहाँ पे मैन्युफैक्चरिंग फैसिलिटीज़ है। सबसे पहले यहाँ पे देखिए आप गुजरात में एक प्लांट, उसके बाद आप देखिए फिर दहेज में गुजरात में और एक प्लांट, साथ ही देखिए महाराष्ट्र में दो प्लांट्स, और यहाँ पे देखिए तेलंगाना, हैदराबाद यहाँ पे एक प्लांट, और, और एक प्लांट आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे गुजरात में। तो ये कुछ प्लांट्स के सेटअप हैं और बाहर के बहुत सारे वर्ल्ड वाइड कस्टमर्स हैं और कस्टमर के साथ साथ कंपनी बहुत तगड़ी कामकाज कर रही है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ इनका ग्लोबल फुटप्रिंट। और ग्लोबल फुटप्रिंट मतलब जहाँ जहाँ जिन जिन जगहों पे ये फैला हुआ है। आपको पता है कि कंपनी में बहुत सारे प्रोडक्ट बाहर पे सेल होते हैं। नॉर्थ अमेरिका में कनाडा, यूएसए, मैक्सिको आप देख पाएँ। यहाँ पे साउथ अमेरिका में ब्राज़ील, अर्जेंटीना, अभी ख़त्म नहीं हुई है लिस्ट, देखते जाइए आपके होश उड़ा देंगे, ठीक है। यूरोप में Sweden, Germany, Switzerland, Italy, Spain, France, UK, और एशिया में तो धाक है इनका, आप देख लीजिए तुर्की, जॉर्डन, साउथ अरेबिया, कुवैत, और उसके बाद UAE, Oman, China, India, Sri Lanka, Bangladesh, Thailand, Indonesia, उसके बाद हांगकांग, जापान। जुबान लड़खड़ा जाएंगे नाम लेते लेते, बट कंपनीज़ के नाम नहीं ख़त्म होंगे। Israel, South South Africa, African countries में ऑस्ट्रेलिया। तो आप, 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 आ, आप हमें बताइए कि ये कंपनी क्यों नहीं ग्रो करेगी। इंडिया पे डिपेंडेंट नहीं है, मैक्सिमम रेवेन्यू बाहर से आती है। एशियन कंट्रीज़ है और साथ ही यूरोपियन कंट्रीज़ है और वहाँ पे माल सप्लाई होता है तो क्यों ना चले। तो चलिए अभी मैं आपको कंपनी के थोड़े से फंडामेंटल्स दिखाता हूँ। देखिए कंपनी के कुछ फंडामेंटल्स देखने के लिए आप यहाँ पे देख सकते हैं और मैं कुछ और चीज़ें दिखाऊंगा। छः सात हज़ार करोड़ की कंपनी है, 500 पे ट्रेड हो रहा है, अच्छा खासा रिटर्न ऑन इक्विटी और रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड दोनों ही ठीक ठाक है। सेल्स ग्रोथ देखिए 25 से भी ज़्यादा, my god. Debt to equity ratio थोड़ा सा ज़्यादा है, प्रमोटर्स पे किसी तरह की छेड़खानी नहीं है। मुझे आशा है कि ये डेट इनका कम हो जाएगा अगर कंपनी ऐसे ही काम करेगी। तो ये देखिए चार्ट स्ट्रक्चर दोनों टाइम फ्रेम का आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे।
साथ ही यहाँ पे इनका आपको सेल्स दिखाता हूँ। तो 2020 में इनको प्रॉफिट बढ़ा है, बट सेल्स कम है, लेकिन इसके बाद भी इनको प्रॉफिट ज़्यादा हुआ। इसकी वजह क्या है? तो इन्होंने एक्सपेंसेस में बहुत कम खर्च किया है। यहाँ पे देखिए सात सौ तिरानवे करोड़ का ही खर्च हुआ, जबकि पिछले क्वार्टर में आठ सौ बासठ करोड़ की खर्च हुई थी। मटेरियल कॉस्ट में इनका प्राइस बढ़ गया था और एम्प्लॉय कॉस्ट, इस बार मटेरियल कॉस्ट में इनको एक परसेंट की कमी आई है, जिसके वजह से इनको इतने कम सेल्स में भी प्रॉफिट पिछले बार से ज़्यादा हुआ है। यहाँ पे देख लीजिए एक सौ बहत्तर करोड़ की नेट प्रॉफिट है और ये बढ़ती जा रही है। 19 करोड़ की प्रॉफिट करने वाली कंपनी सिर्फ क्वार्टर ऑन क्वार्टर पे आप देख पा रहे होंगे, ठीक है, ये मैं ईयर ऑन ईयर बेसिस पे नहीं दिखा रहा हूँ, क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इनका रिजल्ट्स देखिए, आपको दिमाग हैरान कर देगा। 19 करोड़ की जगह पे एक सौ बहत्तर करोड़ की प्रॉफिट बहुत ग्रोइंग कर रही है। मैंने तो आपको पहले ही कहा था कि इस स्टॉक की डिटेल्स देखने के बाद आप कहेंगे कि अपना सारा पैसा मैं इसी स्टॉक पे लगा दूंगा। देख लीजिए यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त ग्रोइंग कंपनी है। तिरपन करोड़ की प्रॉफिट करने वाली कंपनी कंसिस्टेंट प्रॉफिट देती जा रही है। नेट प्रॉफिट में देखिए 611 करोड़ की प्रॉफिट अभी अभी नज़र आ रही है। 2020 का जब सीन बनेगा तब आपको कुछ और नज़र आएगा। यहाँ पे कंपनी का आप स्टॉक का सी ए जी आर देख लीजिए 10 सालों का 40 के हिसाब से, और इस साल 60 परसेंट चल चुका है जब मार्केट करेक्ट हो रहा तो। अब आप हमें ज़रूर बताइएगा कि ये स्टॉक आपको देखने के बाद कैसा लग रहा। और देखिए इतनी सारी डिटेल्स दिखाने के बाद अगर एक लाइक नहीं बनता है तो फिर तो थोड़ा सा दिल पे चोट लगती है। आप इस चीज़ को समझिए कि इतना डिटेल्स देखने के बाद आप खुद ही सेलेक्ट कर लीजिएगा कि कंपनी, जी हाँ, वाकई में कंपनी बहुत बढ़िया है और इस पर्टिकुलर कंपनी पे पैसे लगाने चाहिए। ये आपका डिसीजन होना चाहिए। मैं आपको ये नहीं कहूँगा कि आप इस पे पैसे लगाएं। आपको अच्छा लगेगा, क्वालिटी है इस स्टॉक पे, बहुत ज़बरदस्त quality, world wide business model, बहुत सारे कंट्रीज़ में अच्छे अच्छे कंपनीज़ इनके कस्टमर है, तो क्यों नहीं ग्रो करेगा। अगर आने वाले टाइम में यही स्टॉक आपको ग्यारह सौ, बारह सौ, हज़ार, दो हज़ार पे दिखे तो आपको चौंकना नहीं होगा, क्योंकि आप इस टाइम फ्रेम पे इसे छोड़ के जाएंगे, आगे ये स्टॉक चला जाएगा ऊपर तो आपको तो एग्जाम्पल ही मिलेगा। तो इस चीज़ को समझिएगा और एक डिसीजन लीजिएगा। स्टॉक पे बनने से पहले अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से ज़रूर सलाह लीजिएगा। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे नए स्टॉक के साथ। ये डिटेल्स अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कीजिए। चैनल को प्रमोट करने के लिए शेयर कीजिए उन लोगों तक जो स्टॉक मार्केट को रिलेट करते हैं। Thank you.